फाइनली इंडिया में OnePlus 12R 5G smartphone के लिए Oxygen OS 15 based on Android 15 का फर्स्ट बीटा अपडेट है, वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। सो इस अपडेट के अंदर गाइज आपको कौन कौन से नए फीचर्स और चेंजेस हैं वो यहाँ पर मिल जाते हैं, उसके बारे में आगे हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आप लोग एंड तक वॉच करते रहिए और आपके फोन के अंदर अगर ये वाला अपडेट है वो यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो आपको क्या करना है उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। तो वीडियो आपको ये पसंद आती है, वीडियो को आप लोग यहाँ पर लाइक कर सकते हो और चैनल को यहाँ पर सब्सक्राइब कर लेना। इस अपडेट की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ में पहले ही शेयर कर दी गई है वन प्लस के Telegram चैनल के अंदर, तो इसको ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। तो गाइस अपडेट का जो नया इंटरफेस है ना वो आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ 15 का लोगो है जो कि फर्स्ट कैरेक्टर है, वो आपको रेड एसेंट के अंदर मिलता है। साथ ही में अपडेट की टोटल साइज है वो आपको मिलती है 3.6 जीबी, जो कि काफी एक बड़ी साइज का अपडेट है। और अपडेट का वर्जन नंबर आपको मिलता है 15.0.0200। अपडेट के अंदर आपको कुछ मेन फीचर्स हैं वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हो अपडेट का जो इंटरफेस है वो चेंज हो चुका है। सेटिंग का यूआई है वो आपको इस अपडेट के अंदर थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलेगा पुराने वाले अपडेट से। और जो डायनेमिक आइलैंड है ना वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ भी आपको टाइमर है वो लगा देना है और क्लोज कर देना है, तो इसका इंटरफेस आपको ऊपर दिखाई देगा। क्लिक करोगे तो इसका इंटरफेस है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा और राइट और लेफ्ट साइड में स्वाइप करोगे ना तो आप लोग एप्लीकेशन है उनके अंदर भी यहाँ पर स्विच हो पाओगे। तो इस प्रकार की इसकी आपको डिजाइन है वो यहाँ पर मिल जाएगी कंट्रोल सेंटर की। प्लस आप लोग देख सकते हो ऐप ओपनिंग जो एनिमेशन है ना वो आपको कुछ ऐसी देखने को मिलती है। तो एनिमेशन है गाइस वो आपको काफी स्मूथ देखने को मिली है इस अपडेट के अंदर। तो काफी यार एक स्मूथ अपडेट है वो वन प्लस की तरफ से बनाया गया है। ये अपडेट बीटा है लेकिन लगता नहीं है कि बीटा अपडेट है। कैलकुलेटर एप्लीकेशन के अंदर वन प्लस वन लिखोगे तो पुराना वाला आपको नेवर सेटल का जो टेक्स्ट है वो दिखाई दे जाएगा। नेक्स्ट चेंज आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर के अंदर। टोटली आप लोगों को एक नई इसकी डिजाइन है वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जितने भी आपको यहाँ पर ये जो टॉगल्स दिखाई दे रहे हैं इन सभी के आपको लोगो है वो चेंज देखने को मिलते हैं। और इस बार वन प्लस ने पिल टाइप शेप की डिजाइन है उसको अडोप्ट किया है। तो जो साइड के कॉर्नर्स हैं वो काफी ज्यादा यहाँ पर राउंड देखने को मिलते हैं। बाकी म्यूजिक का विजेट है वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। बाकी बैकग्राउंड ब्लर की इंटेंसिटी है वो आपको यहाँ पर नॉर्मल ही देखने को मिलती है। वॉल्यूम स्लाइडर की डिजाइन है वो गाइज आपको चेंज मिलती है और इसकी एनिमेशन है वो भी आप लोग देख सकते हो। थोड़ी बहुत यहाँ पर हमें नजर आती है जो एप्पल का आईओएस है ना उसकी तरह। जिन वन प्लस फोन के अंदर आपको जो अलर्ट स्लाइडर देखने को मिलता है ना तो उसको आप लोग स्लाइड करोगे तो उसकी एनिमेशन आपको डायनेमिक आइलैंड के अंदर नजर आएगी, जो कि रिंग साइलेंट और वाइब्रेट है, ऐसी एनिमेशन चेंज होती है। वेदर एप्लीकेशन का ये वाला जो विजेट है उसकी डिजाइन काफी सारे यूजर को यहाँ पर पसंद आ रही है, काफी मिनिमलिस्टिक डिजाइन है, तो मेरे को तो यार काफी सही लगी है। डायनेमिक आइलैंड की एक और एनिमेशन मैं आपको दिखाता हूँ। एक टाइमर आपको लगा देना है और उसको यहाँ पर क्लोज कर देना है। उसका इंटरफेस है वो आपको कैमरा का कटआउट है वहां पर दिखाई देगा और ऐसी एनिमेशन है ना वो आपको यहाँ पर मिलेगी जब आप लोग उस पर यहाँ पर क्लिक करोगे। साथ में एक नया चेंज लॉग है वो आपको मिलता है जब आप लोग कोई म्यूजिक है ना वो प्ले करोगे, क्लोज करोगे तो आपको ऐसा इंटरफेस है वो दिखाई देगा, जो कि एप्पल का आईओएस है ना गाइस उसकी तरह आपको एकदम डिटो सेम देखने को मिलता है। तो ये वाली एनिमेशन आपको आईओएस के सभी फोन के अंदर भी देखने को मिलती है। ये जो फोन है ना इसके ऊपर आप लोग चाहे कितना ही लोड दे दो, फोन है वो बिल्कुल भी लेग नहीं करता है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो हमने यूट्यूब है ना उसको क्लोज कर दिया है और एकदम स्मॉल विंडो के अंदर वो चल रहा है। गेम प्ले भी आप लोग करोगे ना गाइस तो ना ही तो गेम लेग होगा और ना ही आपकी वीडियो है ना वो यहाँ पर पॉज होगी। तो यार काफी एक स्मूथ अपडेट है ना वो यहाँ पर बनाया है वन प्लस ने, आप लोग इसको जरूर से ट्राई कर सकते हो, लेकिन इसका कंप्लीट रिव्यू है ना वो जरूर से यहाँ पर वॉच कर लेना। ट्रिनिटी इंजन का आपको ऐसा लेआउट है ना वो यहाँ पर मिलता है। तो ये क्या काम आता है एक बार आप लोग कमेंट में बताना ताकि बाकी के यूजर है उनको भी यहाँ पर पता चल सके। सेटिंग एप्लीकेशन को गाइज आप लोग ओपन करोगे ना तो मैंने आपको जैसे कि अपनी पुरानी वाली वीडियोस के अंदर बताया था, कैटेगरीज है ना वो यहाँ पर बना दी गई है, जिनके जो लोगो है वो भी आपको चेंज मिलते हैं। जैसे कि एरोप्लेन मोड सबसे ऊपर ये वाला ऑप्शन है वो आ चुका है, जबकि पहले आपको ये वाईफाई के ऑप्शन है ना वहां पर मिला करते थे, अब ये सबसे टॉप पे आ चुका है। तो बस आपको क्लिक करना है और एरोप्लेन मोड ऑन और ऑफ हो जाएगा। साथ ही में देख सकते हो इन सभी के जो लोगो है ना वो भी आपको यहाँ पर चेंज देखने को मिलते हैं और साथ ही में ये जो टेक्स्ट ना वो भी आपको समथिंग थोड़े डिफरेंट देखने को मिलते हैं। जो थीम्स का ऑप्शन हमने आपको दिखाया था सेम टू सेम वैसी थीम है ना वो आपको मिली है। तो इनके लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, अपनी मोर थीम्स वाली ऑप्शन के अंदर आ जाना है और अगर आप लोग इस पे क्लिक करोगे ना तो पूरी ये वाली जो थीम है वो आपके फोन के अंदर यहाँ पर अप्लाई हो जाएगी। साथ ही में ये वाले आपको कुछ नए वॉलपेपर्स है ना वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन है वो इस बार टॉप नॉच आपको देखने को मिलती है। ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर वीडियो बना दी है तो ज्यादा आपको नहीं बताऊंगा। देख सकते हो इस प्रकार का आपको इसके अंदर लेआउट मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो आपको चेंज देखने को मिलता है, इसका लोगो और इसकी एनिमेशन है ना वो भी आपको गाइस यहाँ पर चेंज देखने को मिलती है। ये चीज काफी कम यूजर को पता होगी कि आइकन की डिजाइन है वो गाइस आप लोग यहाँ पर चेंज कर पाओगे। सिंपली होम स्क्रीन पे आपको क्लिक करके रखना है, यहाँ पर आइकन्स का ऑप्शन मिल जाएगा, रेडियंस वाले पे क्लिक करना है, अप्लाई करना है, तो इस प्रकार के जो आइकन्स है वो अप्लाई हो जाएंगे ऐप ड्रॉवर के अंदर बिना किसी यहाँ पर टेक्स्ट के। आइकन्स के अंदर जाना है, शेडो पे क्लिक करना है, अप्लाई करना है और देख सकते हो अपडेट काफी ज्यादा स्मूथ है, तो इसलिए डायरेक्ट यहाँ पर आपके जितने भी जो आइकन्स हैं वो यहाँ पर अप्लाई इजीली यहाँ पर हो पा रहे हैं। Home screen and lock screen के अंदर एक नया ऑप्शन है ना वो यहाँ पर ऐड कर दिया गया है, एडवांस विजुअल इफेक्ट। इस पे अगर गाइस आप लोग क्लिक करोगे ना तो ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और इसको आप लोग ऑन कर दोगे ना तो चेंजेस आपको ये मिलेंगे। जैसे कि पहले आपका सुपर फोल्डर इस प्रकार से दिखाई देता था, वो अब कुछ ऐसा दिखाई देगा। अब आप लोग बोलोगे कि चेंज क्या है, तो चेंज गाइज ये है कि ये जितने भी जो आइकन्स हैं इनके बैकग्राउंड में देख सकते हो कोई भी ब्लर इफेक्ट नहीं है, जबकि यहाँ पर कितना ब्लर इफेक्ट है ना वो अप्लाई हो चुका है। तो ये बिफोर वाली इमेज है, ये आफ्टर वाली इमेज है, तो ऐसे आपको विजुअल इफेक्ट्स है ना वो मिल जाएंगे। तो इस वाले ऑप्शन को जरूर से यहाँ पर ट्राई कर लेना। जो गाइस आपका ये डायनेमिक आइलैंड है जिसको वन प्लस कहता है लाइव अलर्ट्स, इसको काफी सारी एप्लीकेशन है वो यहाँ पर सपोर्ट करती है, जैसे कि म्यूजिक एप्लीकेशन, अलार्म और आपका timer, game update, service plugin, साथ में recorder, screen recording, timer, VIP mode, ये सभी एप्लीकेशन है ना वो सपोर्ट करती है लाइव अलर्ट्स को। तो गाइज यही कुछ आपको नए फीचर्स मिल जाते हैं। अभी भी काफी सारे फीचर ऐसे हैं जो कि मैंने आपको वीडियो में नहीं बताए, क्योंकि वीडियो है ना वो ऑलरेडी काफी ज्यादा यहाँ पर लॉन्ग हो चुकी है। सो इस वीडियो का सेकंड पार्ट आपको काफी जल्दी हमारे चैनल पे मिल जाएगा। बस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट में बता देना कि आपको सेकंड पार्ट है वो चाहिए या फिर नहीं, और अपडेट की जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ में यहाँ पे शेयर कर दी गई है। तो इस Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। अब बात हम लोग ये करते हैं कि आपको अगर ये वाला अपडेट है वो अभी रिसीव नहीं हुआ है तो आपको क्या करना चाहिए। तो गाइस ये बीटा अपडेट है, लिमिटेड यूजर है ना उनके साथ में यहाँ पर ये शेयर किया जाता है। इसका एक पहले फोरम आया था, वो अगर आपने फिल किया रहेगा ना तभी आपको ये वाला अपडेट है वो मिला होगा, अदरवाइज नहीं मिला होगा। तो जैसे वो वाला फोरम है वो वापस से यहाँ पर सामने निकल के आता है, उसकी इंफॉर्मेशन आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, तो वेट कर सकते हो। बाकी अपने फोन को यहाँ पर एक बार रीस्टार्ट कर लेना और चेक कर लेना आपके फोन के अंदर अपडेट है वो शो हो रहा है या फिर नहीं। बाकी ऑफिशियल अपडेट है ना वो आपको मिल जाएगा दिसंबर मंथ के अंदर, क्योंकि अभी नवंबर का मंथ चल रहा है, अपडेट आ चुका है, तो दिसंबर के स्टार्टिंग में ऑफिशियल अपडेट है वो आने के चांसेस है ना वो यहाँ पर है। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।